नमस्कार मैं हूँ खुश्बू हजारे आप देख रहे हैं खबर ठेकाना अक्सर लड़कियां और लड़के पढ़ाई के दौरान और जॉब्स करते हैं कुछ न कुछ साइट के जॉब्स पकड़के रखते हैं पॉकेट मनी के लिए पैसों के लिए हर किसी को जरूत होती है खर्चों की ऐसे में एक लड़की ने पैसा कमाने के लिए अपनी न्यूड फोटोस बेचने का काम शुरू किया कई ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर ये न्यूड पिच्चर्स डाली जाती हैं और इसके लिए लड़के लड़कियों को भारी रकम मिलती है इस लड़की को कोई आपती नहीं थी अपनी न्यूड फोटोस और वीडियोस डालने के लिए यही कारण है कि यह इने ही बेच कर पैसा कमारी थी हाला कि nude photos और videos में लड़की अपनी पहचान चुपाती है और अपना चेहरा भी चुपाती है इसी बीच लड़की लंबे समय से ये काम कर रही की और उसके काफी clients बन गए काफी लोग उसके fans बन गए लेकिन उन सभी fans और clients में से एक शक्स ऐसा था जिसके सचा ही जब लड़की को पता चली तो उसके पैरों तर्रे जमीन खिसक गई उस लड़की का पिता ही उसका client निगला और पिता उस लड़की की अश्कील वीडियो देखकर उसे पैसे देता था यह लड़की जिसका नाम कार्ला है यह only fans नाम की website पर adult content create करती है और उसे डालती है pictures और videos जो सभी के लिए होते हैं उनके लिए एक particular रकम मिलती है लेकिन अगर कोई clients चाहे तो उनके लिए वो personal life session भी करती है और उसके लिए भी मोटा पैसा लेती है इसी दोरान इस लड़की का एक client ऐसा था जो मूँ मांगी कीमत देने को तयार था उसके अशलील विडियो के लिए लड़की को 11,000 डॉलर से जादा यह शक्स देने के लिए तयार था उसके अशलील session के लिए जिस वक्त यह अशलील session होते हैं उस वक्त लड़की का भी मूँ धका हुआ रहता है और जो client होता है उसकी भी पहचान चिपाई जाती है ऐसे में लड़की ने अपने इस client के लिए वो अशलील session किया session के दौरान client के आवाज से भी उन नहीं पहचान पाई कि यह उसके पिता है लड़की को पता तब चला जब पीछे एक lady की आवाज आई जो हू बहू उस लड़की की मदर की आवाज जैसी थी और फिर लड़की को पता चला कि एक client और कोई नहीं बलकि उसके पिता ही है सबसे बड़ी बात कारला ये चानकर हैरान हुई कि ये same client दो अलग-अलग नामों से कारला को अप्रोच करता था और उससे live session के डिमांड करता था यानि कि उसके पिता उससे सिफ एक session के जरिये ही नहीं बलकि दो account के जरिये जुड़े हुए थे और इन दोनों account से वो मूँ मांगी कीमत देते थे इस अशलील content को देखने के लिए लड़की को ये बात बेहत हैरानी वाली लगी लड़की अपने पिता की इस हरकत से हैरान है वहीं लड़की को ये भी पता है कि जब पिता ये जाने तो वो भी हैरान हो जाएंगे ये बात खुद काला ने अपने टिक टॉक के जरिये एक विडियो में बताई खबर ठिकाना में अभी के लिए बसेता ही पलपल की अपडेट्स को हिंदी में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना